नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम सब अपने गोल्स को पाने की कोशिश कर रहे हैं इन गोल्स को जो पा जाएगा उसे हम successful कहते हैं और जो नहीं पाता या जिसे नहीं मिलते किसी भी वज़य से उसे गुमनामी के अंदीरे में कहीं दुन्या भुला देती है वो इंसान खुद को भी कई अंधेरे में छुपा कर रखता है क्यों? क्योंकि उसे शर्म आती है समाज का डर होता है इस शर्म इस डर से हम कभी खुद को खुला महसूस नहीं कर पाते इसलिए हमेशा motivational feel कीजिए याद रखे काम्याब वो है जो या तो inspired रहता है या फिर किसी को inspire कर देता है अगर आप किसी की inspiration बन पाएंगे तो आप उसे motivate करेंगे यानि उसे motivational feel कराएंगे और अगर आप किसी और से inspire हो रहे हैं तो आप खुद ही motivational feel करेंगे दोस्तों याद रखिएगा कि हम वो हर चीज करने के काबिल हैं जो हम मानते हैं कि हम कर सकते हैं यानि हम पर लगी हदें कोई दुनिया नहीं लगाती यह हमारा खुद का दिमाग है जो हम पर यह हदे लगाता है इसलिए हमारे हदों को अगर तोड़ना है तो हमें ये सोचना छोड़ देना चाहिए कि हम ये नहीं कर सकते हमें खुद को आगे बढ़ाने के लिए खुद को इंप्रूर करना है क्योंकि दुनिया में कोई भी नहीं होगा जो हमें आगे बढ़ाने के लिए या तो हमें धक्का दे या हमारा हाथ पकड़ के हमें कीचे जो काम आज करना है वो अभी कीजिए क्योंकि कर लूँगा या करूँगा क्योंकि कर लूँगा या करूँगा ये कभी होता ही नहीं जो करना है वो अभी करना है और जो नहीं कर पाए वो कभी नहीं कर पाए याद रखना अगर आपको बड़ी चीजे पानी है अपने गोल्स पाने हैं अपने बड़े गोल्स का ख्वाब हकीकत में बनता हुआ देखना है तो याद रखिए आपको आपके comfort zone से निकल कर कुछ अलग करना होगा क्योंकि जब तक हम अपने comfort zone में रहेंगे तब तक हम कभी भी अपने आपको challenges नहीं देंगे सबसे बड़ी बात ध्यान रखिएगा कि यह आपको हमेशा एक leader बने रहना है leader वो होता है जो भीड के आगे खड़ा होता है जो असल भीड का चहरा होता है इसलिए दुनिया उसे पहचानती है भीड को नहीं भीड से अलग दिखना है तो आपको भीड को अपने पीछे लेकर जाना होगा ना कि भीड में कहीं छिप कर चलना होगा हकीकत यह है कि अगर आप कभी काम्याबी को ढूंडने निकलें तो याद रखिएगा कि काम्याबी को ढूंडने निकलने के लिए आपको खुद को हमेशा challenges देने हैं और खुद को कुछ ऐसा करने के लिए लाइक बनाना है जो आप तभी सोश ही निसकते थे की आप कर सकते हैं लेकिन आप उसे कर दिखाएंगे तब तक आगे बढ़ते रहो जब तक आपको लगे नहीं कि आप ठके हुए हो और जब अप ठके हुए हो तो खुद को हमेशा यह यह दिलाना कि मैं रुख नहीं सकता क्योंकि मेरी मंजल बस बहुत करीब है जागो होसला बनाओ और जब सुबह उठो तो इस उमीद से उठो कि आज शाम जब मैं वापस आऊँगा इस बिस्तर पे तब तक मैं अपने सपनों को साकार करने की एक सीड़ी चर चुका होगा असल में हमारी मुसीवते जो होती है वो हमारी कमजोरियों को परक्ते नहीं है वो हमें बताती है कि हम कितने मजबूत हैं जो इन मुसीवतों को पार कर अपनी मंजलों तक आगे बढ़ जाएंगे हमेशा अपने गोल्स पर फोकस कीजएगा क्योंकि अगर आप गोल्स से ज़ादा अबस्टेकल्स पर यानि आने वाली दुगिदाओं पर फोकस करेंगे तो गोल्स आपके अबस्टेकल्स बन जाएंगे और अबस्टेकल्स आपके गोल्स सबने देख रहे हैं तो उसे सच करने का होसला भी आप नहीं है इसी के साथ मैं आशा करता हूँ कि आप सब लोग कहीं न कहीं मेरी बातों से इंस्पायड हुए होगी या फिर अपनी इंस्पिरेशन की एक चिंगारी इन बातों से आपको मिली होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आईए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें इस वीडियो को लाइक करें अपने कमेंट छोड़ें और अपना प्यार बनाए रएए धन्यवाद